देखिए, लालू जी का यह कहना बिल्कुल निराधार है। कौन बोला था लालू जी को कि पूरे बिहार के गरीबों को लूट लीजिए, पशुपालकों का धन अपने नाम कर लीजिए। इसलिए वो जो किए हैं अब पा रहे हैं। और ऐसा समझना कि हम कुछ करेंगे और उस पर कानून कोई कार्रवाई नहीं करेगी तो यह देश कानून की व्यवस्था से चलती है। अदालत ने उनको जो दोषी करार दिया है वह भी स्वागत योग्य है और जनता की अदालत में भी वह दोषी करार कर दिए गए हैं। अगर नीतीश जी के साथ पिछली बार नहीं होते तो फिर उनको वही 2010 की स्थिति में आ जाना पड़ता और आगे आने वाले दिन में भी चाहे वह 2019 हो चाहे 2020 हो, उनकी स्थिति उससे भी बदतर होने वाली है। और उनका जो भी आरोप भारतीय जनता पार्टी पर है तो क्या करे, भारतीय जनता पार्टी गलत करते रहे और कानून के सामने अनुरोध करे कि आप उनको छोड़ दीजिए। कहा गया है महाभारत में ना कि आ, पापियों का साथ देना भी एक बड़ा पाप है। तो ऐसी स्थिति में जो किए पाप किए, मैं तो स्पष्ट कहता हूं कि लालू जी ने पाप किया है। मैं तो साक्षात, मैं तो कई बार चर्चा भी किया हूं। सीतामढ़ी के गांव में गए थे हम बाढ़ के समय, जिस समय आरजेडी की यहाँ सरकार थी, हमारे सामने बच्चों को बिलखते देखा और उस समय हम सरकार से अनुरोध करते रह गए कि आप बच्चों के हक को मत मारिए। माँ के गोद में भूख से बच्चा छटपटा रहा है, माँ भूखी है, माँ दूध नहीं दे सकती है, दूध सरकार खरीदती है और उसको बेच देती है, बच्चों तक नहीं पहुंचता। इससे बड़ा पाप क्या हो सकता है।